ये जातक कहानी का नाम है सुधा भोजन जातक सुधा भोजन कहा कहें? सुधा देवलोग का प्रड़क्शन है तो एक बांते जिता बगवान बुद्ध के समय में कमाल ये बांते जिता हमेजा दान देता है, दान देता है, दान देता है, और देना चाहिए, और देना चाहिए करते कभी भी ये बांते जी, अकेले कुछ खाता पीता है ये नहीं हमेजा देते रहता है, हमेजा देते रहता है, हमेजा देते रहता है कुछ अपने के लिए मिल गया तब तुरांट बाटता है बाट के खाता है अकेले कान में डरता है बात देजी क्यों? हम अकेले काएंगे उससे अच्छा है हम किसी साथ बाट के खाएंगे बाट के काया तो पुन्य मिलेगा अकेले काई तो कहा पुन्य है, जो था वो पुन्य खतम हो जाता है अकेले काई से, तो यह बानते जी का दान के बारे में हर जगा फेमस हो गया, बोजन भी देता है दूसरों को, कोई आगे तो अपना को टिया दे देता है, कोई कमी हो गया तो अपना निसीदन दूसरों को द अंडप में बनते लोग बैठके बात रहते बंते जी के बारे में पुरा फेंस है बंते जी सबनाड़ कर रहे हम वहाँ जाएंगे तो और ये बात खुबसुरत हो जाएगा इतर छण हों के धर्म सब्वा म opinon बराप्त हो गया। कि आप आप बात आप लोग भात कर रहे थे हम आने से पहले। बताए एक बांतेजी के बायए आे बात करें। बताए वह भीक्षू पहेummे बहुत खंजूस त․ लालची था, अपना खाना दूर की बात है, इतना धन साव धनी बन गया, इस गुंदा किसी को नहीं दिया, मेरे चाहिते वो धनी बन गया है बन दिलों बता है, ऐसे है तो बगवन, वो कहानी बता ही हमें क्रिपाकर की, क्या हुआ पहले, बता है बहूत पहले, भारत में एक राजा था, उस राजा का समय में एक आदमी था, उसके पास 84 खरोर का धन संपत्ती था, उस आदमी के पास, नुमल आदमी था चुरार सी करोर का धन संपत्ती, इसलिए महाराज ने क्या किया, उसको में सेठ बनवा दिया, तुम आज से इस देश का सेठ हो, सेठ का चात्र दिया उसको, चाता दिया, तो ये सेठ जी, सेठ जी बन गया, अब ये और पैसा मिल रहा है सेठ जी को, तो सेठ जी ने सोचा, जो कुछ धन मिल जाता है, जो कुछ संपत्ती मिल जाता है, वो कभी गलत काम करने से नहीं प्राप्त होता है, पाप करने से एक तैसा भी नहीं मिलता है, अगर हमको जो अभी मिल गया, तो जरूर मिल गया, पिछले जन्मों जन्म में, जो मैं ने किया, उस पुन्य के कारण, एसा है, तो इस जन्म में भी मेरा ये दन का मतलब क्या है, हम दान देंगे, राजा को दे देंगे, महराज के पास जाके बताया, महराज, मेरा दन में आप सब ले लिजी, सब ले लिजी, महराज, पुन्य करने के कारण, मुझे दन प्राप्त हो गया, हम चाहते सब दे दें दान मुझे एक भी नहीं चाहिए क्यों मेरे पास है धन तुम्हारा दान में लेक्यों तो महराज ऐसा है तो मुझे एक चीज का अनुमुति दिजी हम दान देना चाहते दुसरों को हाँ ठीकि वो कर सकता है इसे तो महराज राजा का मेहल में दान देने का जगा है राजा का मेहल में चार दर्वाजा है महल मतलब ये आस्क्र महल जैसे तो मेंगे तेज दर्वाजा है ओईसा मतला पुरे गिरा हुआ इन उसको चार दरवाजा के जगा पर हम चार दान्शाला बना देंगे इसके बाष महाराज मेरे घर में भी दो दरवाज उदर में हम दो को दान्शाला बना देंगे अन्न शाला तो ठीक है महराज बाता ठीक है एक दिन में लागों रुपया खर्च करकी दान दे रहा है तो बहुत सारे लोग अच्छा से बनाने वाले भोजन खाने के लिए दूर दूर से आता है इसके बात क्या हुआ यह सेब्जी बहुत पुन्य करने लगा बहुत पुन्य करने लगा एसा पुन्य करके बुड़ा हो गया बुड़ा हो गया मरने के बाद सीधा जनम पाया सक्रदेव इंद्र जी का जगा पे जनम लिया देवताओं को मुखिया बन गया इसका उसका बेटा भी बेटा को भी ओर धन मिल गया बेटा ने सोचा पापा ऐसा पुन्य किया है सच्मुच में ये सारे धन पिछले जनम जनम में पुन्य करने के कारण ही प्राप्त हो गया हम क्यों हम भी देंगे जो पापाने करते हैं वो चीज़ करते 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 दान देने लगा इसके बाद वो मरने के बाद चंद्र देवराज बन गया चांद्र देव राज बन गया बेटा मरने के बाद मतलब वो बुड़ा हो के पिर उसका बेटा वो सही पुन्य करने लगा अपना वांस का बात है अपना वांस का बात क्या है दान देना तो मैं भी दान दूंगा क्योंकि ये सारे दान ये सारे धन सामपात्ती पुन्य करने कारण ही प्राप्त हो गया एसे करें कि वो भी दान देने लगा वो भी दान देने के बुड़ा होके मर की सूरे देवराज बन गया सूरे देवराज, सूरे देवता बन गया सूरे जी इसके बाद उसका बेटा भी वह सही पुनी करने लगा वो मरने के बाद मातली दिवी पुर्थर बन गया मातली मतलव इंद्रजी का रज चलाने वाला, ड्राइवर उसका बेटा भी और पुनी करकर पंच Kerry को पंचशिक बन गया पंचसिकर मतला देव लोग में सबसे सुन्दर, बाजा बजाने वाला, सबसे सुन्दर, वही बन गया पंचसिकर पंचसिकर का पूत्र है कोशी, कोशी सिट जी को आसी खरोर धनसंपत्ती का मालिक बन गया, मिलने कर अपना परामपर से आया हुआ चीज करने का द्यान नहीं रखा, वो क्या बोला, वो सोचा ये धनसंपत्ती मेरा है, बिखारी को हम क्यों दें, नहीं दिया, तो बहुत सारे बिखारी लोग महल पे, दर्वाजा पे हल्ला गुला करने लगा, महारा में सेट जी, हमारा भूख प्यासा को मिटा दिजे, आपका पूरे परामपरा से आ रहा है ये दान, आप रोक रहा क्यों, सेट जी प्लीस हमें हमें मदद करिए, हट जा जा, यहाँ बिखारी कान मना है, इसके बाद उनलोग बहुत गुस्सा किया, बिखारी लोग, तू तो अपना वंसे से आया हुआ, परामपरा से आया हुआ आदत, लगातर नहे ले जा सकता है, बिखार है, चलो करके गया, फिर भी कोई को लोग भुला करने लगा, तो नो कर लोग डाल कि उनलों हटवा दिया, गेट सब बंद करो दिया, अभी ये कोसी बहुत खंजूस है, कभी दान देता नहीं, एक दिन कोसी को राजा, कोसी कैसा सेट जी है, काता नहीं, हमेसा माड बात काता है, बच्चे लोग को भी खिला आता नहीं, अपना पाती नहीं को बाल बच्चे को पुराना सठल-पठल कपड़ देता है पहने के लिए, खोद भी ओज से कपड़ पहनता है, आने जाने के लिए बढ़ा बेल, टुटल-पठल बेल का रत इस्तमाल करता है, और, शेट लोग के पास चाहता होना चाही, इनके पास अपने से सिलाया हुआ, पुराना-पुर करेकर सिला के अपने सिछाता बहान के लिए जा रहा है इसी प्रकार बहुत दुखी से जीवन बिता है अच्छा से काता पीता नहीं क्यों खंजूस है सोचा खर्च हो गया तो ज़्यादा तब ये एक दिन कोशी राज्य सेवा में जाने के लिए सोच रहा था तो सोचा मेरा दोस्त सेपजी के साथ आज जाएंगी दोस्त सेपजी के घर पी गया जाते जाने के बाद देखा बिना पानी मिलाए गए सिर्फ दूद से बनाया हुआ खीर उसमें घी मिला कर सक्र मिला कर और और मद मिला कर आप बहुत सुगंद खीर बना है, सुगंद देखते ही खोशी सिर्जी का मूँ में पानी आ गया, खाने का मन किया, वो सिर्ज बताया, आई आई सिर्जी, खड़ा हो के स्वागर करें बताया, आई आई बैठी, चली हमारे साथ आने के जाने के लिए आपका इच्छा थी, तो आई आज हाप मेरे घर पे नास्ता करें चलें, बहुत स्वाधिश्कीर बनाया, फिर सोचा खाएंगे, अगर हम इसी घर से खाएंगे तो फिर वापस इसका प्रत्ति उपकार को पाने के लिए हमारे घर पे बिया जाएगा, बना के देना पड़ेगा, इस अच्छा हम जबरत्त बोलने लगा, तो वो बताया, हम आज भर बेट सुबा का के आया है, अभी खाह गुसा देंगे, जगा भी नहीं, अच्छा ठीक ऐसे तो इंतजार के हम खाके तुरांत आएंगे, वो खाना देखते थी, वो खाना का रहा है ये पानी पी रहा है, पानी पी रहा है इसके बाद क्या हुआ चला गया, जाके साम में घर आया, सूझ जाके सूथ गया पे जाके सूत गया, देव सूट गया, अभी दीर दीर खमजर हो रहा है सरीर, दूबला पतल होने लगा, चिन्ता में सुबा दीर आएंगे पोच रहे हैंते स्वामी क्या कोई problem है आप सही डांगे से खाना नहीं कहता है कुशी से रहता नहीं चिंता में है आप सोते रहता है दुबला हो गया, पथला हो गया क्या, problem क्या है, मुझे बताये ना हम सब सोल करनेंगे हट जाओना मुझे कोई चीनता नहीं कोई ना कोई चीनता है कि आपको कोई अपमान किया या कोई आप किसी पर आपराज किया या कुछ खाने का लालची आ गया या फिर कोई आपको कुछ सुब भोगने का प्यास आ गया बता है यह सब नहीं हमको तो कुछ खाने का तो लालची आगए क्या क्या काने का लालची आगए बता है हमको खीर खाने का विना पाने मिला के बनाया हुआ खीर खाने का मन आगए आयो सिर्जी स्वामी चोटी सी बात है हम लोग पूरे राज्य को खीर खिला देंगे तुम दाहज लेका है ने घरपे, तुम्हारा ख्याला या जो दाहज लेका है जाकर बाट दो तेरी, ठीक थीके स्वामी जी आपणा ठोला में छिप बाट दो, ठोला पे? उनलोग किया हम को दे रहे है ठोले के लोग? जाके तू खिला उसको लोग, मेरा एको रुपया नहीं उसके स्वामी आपने घर के आसपास लोग, आसपास को पागल हो गया के आसपास के लोग तो मुख कमार दंग एक अता समझ में आएगा तुम तो ठीके से जेसे तो हमारे महल के सारे नोकर लोग हम लोग मिल के काएंगे, नोकर लोग कहा हो किसी लिए, उनलोका मतली मार गया क्या है? हम लोग के किला देगे, मंतली पैसा उनलोक नहीं मिलता है, उनलो अपने बना के काएगा ठीके से जी ऐसा है तो, हाँ वो सबी सबी लोग छोड़ दीजे, अब यहां तुनात बना लेंगे, हम परिवार के लोग मिल के काएंगे, परिवार के कौन? हमारा बच्चे, हम आप सबी लोग, बच्चरों के ज़ रुत्किया है उनलोक के जाके माजबात किलाओ तो से जी यूजी कि हम दोने खांगे , तुम्हारा जीए रुत्किया है तू हमेसा कात रहता है, इतना मोटी होगी जहां जहां से तो से जीटि कि आपके लिए हम बनाने तुम्हार बनाने के जब उत किया है तक तुम बरबाद करेगा चावल ज्यादा घीडा लेगा इसलिए मुझे खडाई देदो और मुझे दूद देदो चावल देदो घीड देदो मद देदो सक्कर देदो यह सब मुझे देदो बोल जैठी सब तेयार के रिए सेज्जी को दिया एक नोकर को लेखे रिए पूरा जांगल के अंदर देदो सोच अगर घर पे बनाया है तो दहमा की दूर दर जाया कोई आ गया तो जंगल पी जाके रही एक मोड आया सुरक्सी जागा पे गया जहां चोर कोई नहीं कोई आ भी नहीं सकता वह सब आपना बगीचा में जाकी एक पेडिक नीच बैट गया बताया नोकर को तुम दूर म दालो तुम्हारा नजर डालते इसमें कम से में एक दाना चाल कतम हो गया तो हमारा गहता है नजर बड़ी बुरा चीज है तुम दूर पे रहो जहां सिर्फ दूर दिकाए ले रहा है कोई आना देख लिया तो उसको मेरे पास मत लाना उदर से लुटा के भागाना है इदर इंदर जी इंदर जी का बहुत संपत्य प्राप्त हो गया है इंदर जी का जनम पाते बहुत संपत्य प्राप्त होता है तो इंदर जी सोचा हम क्या पुन्य किया इतना इतना सारा सुप संपत्य मिला इसे आँख बंद करके देखते ही देखा किया हुआ पुन्य फिर सोचा मेरे परिवार में रुका कौन था अरे मेरा बेटा बन गया चांद्रदेव था उसका बेटा बन गया सूरी देव था उसका बेटा बन गया मातली मातली का बेटा बन गया पंचसी कर तो पंचसी का बेटा कोशी कोशी कौन सा देव था एक भी देवलोत में नहीं है, जाए मानुष वरोत में है, पुन्य तो करता होगा, यह तो खांजूस ही है अभी ताए, बहुत बड़ा खांजूस निकल गया, खाडूस है, यह क्या कर रहा है, खीर बना रहा है, तो इसका खांजूस को मिटाने के लिए कुछ करना पड़ेग फिर अपना चांद्र सूर्य जी को और मातले को पंचसी को बुलाया, चलो हमारा परांपरा का खांजूस ही निकल गया, उसको कुछ कर देंगी, पांचो लोग ब्राह्मन रशी लोगों का रूप लिया, पहले आगया इंद्र जी, ब्राह्मन का रूप में आके, खड़ा हो गया बगल में, एह, ये कौना आगया, ये, हमें फोरा सब बिक्षा, हे, वूँ गलत बात है, ये सिर्जी की बस बिक्षा उक्षा नहीं है, वो सब दूसरों का घर पे है, इधर देखना भी तुमको मना है, जओ जओ, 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 एसे मत कहे स Energy, संत लोगों को सेवा शाथ कारना बहूत पुन्य है, हम जानते बहुत पुन्य है, हमारा पुन्य ज स्वरु रहता है ही नहीं, तुम जाओ यहां सी जाओ, महीं थाड़ी। आपको ये सारे धन पिछरे क्या हो पुन्य के शाक्ति से मिल गया। कौन बोलता है तुमार माँबाप ने बोल दिया। या कि माँबाप कोशी का दो। इधर ये सब नहीं। इसको बताया नहीं सेड़्े एक बास सुनिये। सांसारे में कभी भी खंजूस लोगों को कुछ मिलता नहीं है। जो देता है उन लोगों को मिल जाता है। आपको ये सरे का सुंदर का ये सारे संपत्ति दान देने कारण मिल गया। कभी खली हार से संत लोग को वापस मत पेठाई पचता न पड़ेगा। कभ्ला आपके धन संपत्य कथम हो गया तो क्या करेंगा। तोड़ा डर गया। प्राप्त हो गया। अब अब ये को नहीं है, सेज जी बिक्षा तोड़ा देना, तुम्हार तुमको इधर सिर्फ दिखाए जेता है, बाहर एरिया कुछ दिखता नहीं है, कहां से प्राप्त हो गया, मेरा चोकिदर कहा है, उदर खड़ा है, हम इधर से आया है, दस पंदर अब चोकिदर लाना च चाहिए, तो आब क्या करें, चीके, अब तुम क्या कहाना है, आपको भी थोड़ा से दिखे न, नहीं, तुम एक को हम दे रहे हैं, बस तुम चल जाओ यहां से, ऐसे मात कहा है, सिर्जी, कभी भी जो खंजुस रहता है, खंजुस लोगों को, हमें सा दुख मिल जाता है, अगर थोड़ा सभी देंगे तो, उन लोगों को सारी संपत्ति प्राप्त हो जाता है, धन बढ़ता जाता है, तोड़ा प्रसंद हो गया, तुम्हारा बात भी सही है गुरुर, तुम को भी में थोड़ा दे नहीं पड़े आज मेरा मुहरत गलत हो गया मेरे पातिने का नजर लग गया सहे स्राप की होगी वो कान बना रहा है और इप्राप्त हो गया अब ये कौन है तू को नहीं से जे क्रिशिवर हो तो देख रहा है आया क्यों में हमको भी तोड़ा सा भीक्सा तुम्हों को सापका नजर इस पे है थाणी को खड़ा है पे उजला रंग केर बन रहा है उस पे तुम्हों का नजर तू को नजर दान देना हो तो तो हम जान ते दोगों लोगों बेठा दिया अब तू एसे मत कहे सेट जी कभी भी कंजूस लोग विशन सुर करेगा तो उन्नती नहीं पा सकता है। लेकिन जो त्यागी हैं, दानी हैं, एसे लोग कुछ न कुछ व्यापार करेगा तो, घर बनाना सुर किया तो, जल्दी सीख रही उन्नती प्राप्त करता है। इसका मतलब सेथ जी, दान देना सर्वस्रेष्ट चीज होता है। थुरा प्रसंद हो गया सिख जी, अब क्या करें। तु भी जाके बैठी जी, उन्लों के पास। अरे कोशी, अग तुम्हारा पेट के एक साइट खम से गम भरेगा। अपने को खुद को अपमान करते करते बना रहा है। तुम्हारा गलती। बिना बीवी को बोल कि चुप-चुप सो गया तो अभी तक पालंग पे सो रहा है। और एक है। यह को ने जी। तोड़ा सा कीर चाहिए। बिख्षा चाहिए थोड़ा सा। और आपको यही मेल गया है न। आपको केसे पता। क्योंकि तीन वह बेटा है। तुम्हारा कहानी लेकि वह बेटा है। अब तुम क्या बुलेगा। एसा नहीं चाहिए। दान देना सारो स्रेष्ट हैं। इसलिए तो तीन लोग बेटे हैं। वो चीज बहुत अच्छा है। लेकिन ख़बी जो देता है देने वाला का हाथ खाली नहीं होता है, देने वाले हाथ हमेशा भर जाता है, हर चीज से भर जाता है, आप जितना दोगी उतना ही भर जाएगा, तो सिर्ट जी का मन तोड़ा प्रसन्द हो गया, मैं मुख का एक साइड हासके एक साइड की रो रो की जाएगे, जाएगे उधर बैची तोड़ा साँ, अभी सिर्ट जी कीर बना रहा है, अपने आप आखों से आसु भी गिर रहा है, अब क्या करें, बना दे रहा है, और कौन फर चाई, अब पीच से क्या है, है, हिमाले उटके आगया, हिया यहा, तू कुने रहा है, सिर्ट जी में एक रिशिवर हूँ, तोड़ा डोंगी है, दिखाई दे रहा है, कहला है, सिर्ट जी, थोड़ा सा भूग रहता है, भोजन स्विकार करने के लिए, दो महिना से हम भूग से हैं, हमारा ख्याल कोई नहीं रखता है, तुम एक दिन से भूग, तुमारा ख्याल हम रखें, ऐसा नहीं सा मत कहें सिर्ट जी, दुनिया में बागवान बुद्ध, पच्चे के बुद्ध, अरहमत लोग हमेशा अच्चा बोलता है दान देने के बारे लिए, अगर आप एसा करेगा, तो आप इस दुनिया में महान बन जाएंगे, उत्तम बन जाएंगे, कवर नहीं करने, स्रेष्ट हो जाएगा, अगर दान नहीं दोगी तो नीच हो जाता है, इसलिए सिर्ट जी दान देना सरस्रेष्ट होता है, आप क्या जाएंगे, ठीक जागो, प्रेट इंचे बेटी, अप काके, देंगे तो अड़सा, अब पुरा पांचियों को देना है, पांच भाग कर के पात्र में डाल दिया, अपने नीदम थन्नी सुन बचा हुआ है, पुरा आख फाड के देख रहा है, ये मेरे जमेरे है, वो लोग तो बैठके काया का बहरे पेतरी तो चन हो जाएगे यहां से, हम और बिमार पड़ जाएगा, अब का करें, फिर पांच सिकर तुरा चन ह हो गये वहां से, पांच मा ब्रामन, चन हो कि कुट्ता घरूप लेकर क्या आ गया, ये कोन आ गया ये, इधर घर दोर है इने जांगल है, यहां भी कुट्ता आ गया, तु जब बहुत पूरा पूल छिलाने लगा, पूरा चाटने लगा, सेट जी का, उसे पुरा प्यार के लगा, सूमने लगा, साट के सोने लगा, बहूत प्यार के लगा, ये तो यमराज जी है, या तु पिर मर जागा या हम मर जाएंगी, दोनों का आउंटा आज होने वाला है, आटाने के लिए कीली पुरा कोशिच करता है, कोशिच करा है, डाटता है, मारने जाते, फुच साइड मेरा उद्धर बैर साइड कर दिया अभी अभी आशेट जी रोता है नहीं रोता है फिर बताया पहली हाथ तुरह दो के आएंगे तुम चारो इसको बाग कहा गया चन हो गया ना मिला खताम हो गया वो टीक है तुम लोग चन मत हो जाओ इसको तुरह देखते रहना हम कुछ नहीं है पात्र में इसको पूरा रोने लगा अरे मेरा मेरा सब चला गया सब चला गया इसके बाद इंद्र जियान की में ब्राह्मनिजा के बताया खभी भी इससे चिंता मत करिया आप जो आज दिया है बहुस रेष्ट काम किया है आज दो आब जो आप दिया है को चोटा मोटा लुक नहीं दे पाता। चार लोग आसमान में गया आसमा में जाकर ओर बताने लगा तो एसा है तो सेड जी दान देना बहुस रेष्ट चीज है देखिए आपको कुट्ता को भी आंत में दया आ गया दान देने से ही मन पागितर होता है दान देने वारे लोग दुनिया में स्रेष्ट होता है दान देने वारे लोग में कोई चीज़ का कमी नहीं होता है सत्पुरश लोग निरंतर दान देते हैं सेट जी का उस समय कंजूसी खतम हो गया बहुत सरदुरगत न हो गया है फिर सेट जी पूचा आपनों कौन है इतना मुझे दयाक करके बहुत मेरा काल्यान के बारें सोच रहे तो आपनों कौन है बता मैं हूं इंडर पिछले जनाम में मैं आपका रिष्टा था पूरा आपक या यह डान देना में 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 बेटा अभिछांद्रछ देवता है यह नोगा मांतलद इन ना जो कि पंचहती बन गया पंचहती है यह जो और तुम नहीं हो इसलिए तुम बाविश्य में कई दुब भुबन Sumhenya Houraj गुस गया है, बहुत पच्टा होगी, बहुत प्रसंद हो गया, और और ग्यान बताया तो प्रसंद हो गया, प्रसंद हो कि वाद किया, मैं भी दान दूँगा, मैं भी आप लोग जे सब दूख भोगूँगा, क्योंकि आप लोग बता है, जो दान नहीं देता है, खंजो से, वो कभी स्वर्गेती जनम नहीं पा सकता है हम चाहते स्वर्गे में आके आप जेसे सुख भोगना हम भी देंगे वापस अपना महर में जाकर पूरा दान देने लगा वो यसा जो पेहले दिया वो यसा ही दान देने लगा दन देखे देखे बुड़ा होने के बार ये चला गया हिमाले तरफ, हिमाले तरफ जाकर कि वहाँ तपश्या करने लगा, तो हिमाले में रहते थे नारद नाम का एक रिशी, नारदरिशी दीन में तावती से देवलोक में रहता है रात में उतर जाता है मनुशलोक में एक बार देवलोक से आते समय देवताओं से मिल गया सुन्दर एक खड़ू फूल पूल शिर्फ देवताओं से बड़ा देवताओं को मिल जाते है वो देवता नार्य रिषिक दिया फूल फूल उठा के लाए चात्र जेसा दुप से बचने के लिए फूल को मरता नहीं सुगांद दे रहा है फूल उठा के लाते हैं इंदर जी का चार बेटी थी चार बेटी का नाम है पहला का नाम आशा दूसरा का नाम शद्धा तिसरा का नाम हिरी चोती का नाम सिरी आशा शद्धा हिरी सिरी चार वाते से में देख लिए नार दर्शी जी का फूल इतना सुंदर फूल हमारे पास बेबी नहीं है ये सुंदर फूल नाग असुर को भी नहीं मिलता है जल्दी, देवतां से बड़े बड़े देवतां को मिलता है, हम मागेंगी फूल, चार जाकर के मागा है महामुनिवर, हमें ये फूल दे दिजी, मताया, तुमें से किसको दें, चार है, एक फूल है, Rs. Shiver, हम चारम से सबसी उत्तन, सबसी स्ःष्ट कौन है उनको दे दिजी ền जी सोचा हमको तुम लोग से कौन स्ःष्ट है कुछ दिखता नहीं है तुम लोग जाकी इंद्र जी से पूछ किया हो इंद्र जी का गरस है तुम लोग इंद्र सी जाके पूछे तुम चारों में से कौन स्रेष्ट है तो चारों इंद्र जी के पास आया आकर एक बता है पिता जी हम चारों में से कौन स्रेष्ट है तुम चारों में से हम कैसे कह सकते कौन स्रेष्ट है तुम चारों मेरे बेटी है चारों ही सुन्दर है, चारों के पास आयो विशुक्बल या स्कीर्ती है तो को सी रिशी जी ही माले में द्यान कर रहा है को सी रिशी पास लेक जाओ सुधा भोजन ले जाकर कि हम किसी से सुधा भोजन पैठा देंगे मातली से तुमनों जाकर कि बताओ इस मांगो सुधा बोजन सबसे उत्तम उसको सुधा बोजन मिल जाएगा तो वही है श्रेश्ट इसके बाद इंदर जी बोलने के बाद खुस हो गया चारों पिर कोने मातनी को बुला के बता जाओ जाकर कि सुधा बोजन देदो कोसी रिशिजी को बहुत दीन से और सेडां के से कान पान नहीं मिला गाउं से दूर हीमाले में सुधा बोजन पूजा किया सुधा बोजन राकने के बाद वो चारो आ गई श्रद्धा हीरी ने आशा श्रद्धा हीरी सिरी आकर बता आने लगा चारो दिसा में खड़ा हो गया चारो पहले आशा आकर बताया मेरा प्रणाउ मैं उट्तरम होना चाहता हूँ इसलिए मुझे ये सुधा बोजन दे दिजिए जो सुधा बोजन मिलता है वो उत्तरम हो जाता है खोसी सिर्धी पूरा आपमान के नीचे तुम लोग अपना फायदे के लिए का रहा है हमेशा बुद्धिमान लोग सोचने दा है बाठ के काने के लिए तुम लोग कहा आगे स्रद्धा, स्रद्धा की मांगिला, उसको भी डार की बगा दिया, सीरी आगे, हीरी आगे मांगिला, वो भी बगा दिया, सीरी आगे बता है, खाड़ा हो गया, तुम क्या कुछ नहीं बोलती हैं, क्या बोलती हैं, हम ये मांगना नहीं चाहते हैं, हम को ये सुदा हो गया बहुत अच्चा जो नहीं मांगता है उनलों को हमेशा मिलते रहता है मांग ना सुर किया तो उनलों को जल्दी कुछ नहीं मिलता है नीच हो जाता है तुम उत्तम हो तुम स्रेष्ट हो अती उत्तम है क्यों तुम मुसे नहीं मांगा है इसलिए तुमको हम यह दे दू इसके बाद कुछ समय में कोशी रिशी जी मर गया मारके इंदरजी का भवन में जनम लिया एक देव सुंदर देवराज बन गया तब देवराज को अग्रमहेशिका महाराणी बना दिया सिरी दिव्यांगना तब भगवान बुद्ध ने बताया उस्समय हिरी सिरी ने हिरी हिरी देवी थी ये उप्पल वन्ना उस्समय कोसी सेट जी ये दान देने वाली बिक्षु बहुत देर है वो मेरे चालती देर है पांचसिक देवराज ता अरहांत अनुरुद्ध बन्ते जी मातली दिव्या पूत्र ता अरहांत आनंद बन्ते जी सूरी दिवपुत्रता, धुथांगदारी, महाकाश्य पारहन बांतेजी, चांदर दिवपुत्रता, अरात्महा मुगलन बांतेजी उस्समें दिन के समय में देवलो पिजाताय राप में मनचुलो पुरेताय वो नारदरिसी जीत्था ये सारी पुत्र बन थी उस समें सक्रदेव इंद्र इंद्र जी था ताथागत बगवान गुद्ध जी ये जातक कहानी का नाम क्या था? सुधा भोजन जातक आपलो भी दान दे बिची कभी भी दान देने से पीछे मत था थी आपलो कुछ भी खाएगा तो बात के काईए अखेले काने से एक पुन्य भी नहीं मिलता है अगर आपलो थोड़ा बात के काएगा तो उस से भी आपको पुन्य मिलेगा कभी भी स्वार्ती मत हो जाए कोई भी चीज का स्वार्थी होने से पुन्य नहीं प्राप्त होता है परार्थ होने से पुन्य हमें समेर से रहता है उस मौका मत गवाई आप लोग देने का समय आगे देने का समय मतला समझ अभी आप लोग दिमाग वाले हैं बुद्धिमान हैं देने के लिए ज्यादा कुछ ने तोड़ा भी तो है, आप लोग खाना काते हैं, फल काते हैं, चाय पीते हैं, बात के काने कादत रखी, क्यूं? याद रखी, खंजूस के कारण, लाल्ची के कारण, सरीर मनवाने से पाप करने कारण, किसी को एक पैसा कूड़ी में नहीं मिल हैं, इधर बाजार में हो कहीं भी हो, किसी को कोई खं़ाने पर एक रुपे मिलेगा तो, एक दाना चाओल मिलेगा तो, कम से कम बैठने के एक कूर्शी मिल गया तो हर एक चीज, कभी नखभी किया हो, पुण्य के कारण प्राप्त हो गया है, दुसरा कारण, कुछ नहीं प बढ़ाइए निरंतर दान दे दिजी। फोई बीडिका हां जूस मति कभी 22 के बारे मात शोची। थोची ऑन चिरू जवा करेंगे यह करेंगे यह करेंगे। आच के बारे में सोची पुन्य करने के लिए। क्या पता खाल मर गया तो बारे शीक अताम है। इसलिए दान दे दिजी, अकेला खान थोड़ा सा छोड़ दिजी, थोड़ा भी बाट बाट के कान का क्यावट रहें, बगवान बुद्ध ने बताया था न, पुन्य के बारे में बगवान बुद्ध जी जैसा लोग जान जान जाएगा तो, कोई भी ब्याक के अकेले कुछ भी नहीं काएगा, जात कान वो चीज़ है, इसलिए आप लोगों को दान देख करके, धार्मी खोके, सुक संपत्ति पाने, सुक संपत्ति शांति आप सब को निर जाएए,